नमस्कार दोस्तों, conquest gyan पे आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग भारतीय राज्य व्यवस्था के एक अगले टॉपिक को देखेंगे, जिसमें हम लोग संविधान की अनुसूचियों के बारे में पढ़ेंगे। वो भी इस अनुसूची को ट्रिक के साथ देखेंगे, जिससे कि आपको याद करना काफ़ी आसान हो जाएगा। वीडियो को अंत तक देखिएगा। वादा करता हूं कि अगर वीडियो को अंत तक देखेंगे तो आपको अनुसूचियों से संबंधित जो भी सवाल किसी भी एग्जाम में पूछे जाएंगे उसके लिए आप पूरी तरह से तैयार होंगे। तो चलिए अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। संविधान की अनुसूचियों के बारे में जानने से पहले हम यह जानें कि संविधान जो हमारा था वो 26 नवंबर 1949 को बनकर तैयार हुआ था और मूल संविधान में केवल 8 अनुसूचियां थी। अभी वर्तमान में 12 अनुसूचियां हैं। 8 से 12 अनुसूचियां जो हैं वो संवैधानिक संशोधन, जिसे कि संविधान संशोधन विधि द्वारा डाला गया है, तो उसे भी हम आगे देखेंगे। लेकिन हम पहले देखते हैं क्रमवार कि पहली अनुसूची क्या कहती है। जो प्रथम अनुसूची है उसमें यह कहा गया है कि भारतीय राज्य के घटक राज्यों एवं संघशासित क्षेत्रों का उल्लेख है। जैसे हम ये अनुसूची पढ़ रहे हैं तो ये किसकी अनुसूची पढ़ रहे हैं? भारत की अनुसूची पढ़ रहे हैं। तो भारत के टेरिटोरियल स्टेटस जो है उसमें यह है कि अभी वर्तमान में 28 राज्य हैं और 8 संघ शासित क्षेत्र हैं। कंफ्यूजन आपको होगा कि 9 होना चाहिए, लेकिन संघ शासित क्षेत्र 8 रह गए हैं। वर्तमान में दादर एवं नागर हवेली और दमन एवं दीव को मर्ज कर दिया गया है, तो अब संघ शासित क्षेत्र 8 बचते हैं। मतलब कि अगर भारत की क्षेत्रीय सीमाओं के बारे में अगर हमें जानना है तो वो हमें प्रथम अनुसूची बताती है और उसमें राज्यों के बारे में और संघ शासित क्षेत्रों के बारे में बताया गया है। इसके बाद अगर देखें द्वितीय अनुसूची, उसमें क्या है, राज्य व्यवस्था के विभिन्न पदाधिकारियों को प्राप्त होने वाले वेतन और भत्ते, वेतन भत्ते और पेंशन का उल्लेख किया गया है। कीवर्ड्स पर ध्यान दीजिएगा, वेतन भत्ते और पेंशन जो है विभिन्न पदाधिकारियों का वो द्वितीय अनुसूची में दिया गया है। एक कहानी नुमा इसे विजुअलाइज करते हैं कि भारत का टेरिटोरियल स्टेटस हमने जाना कि 28 राज्य और 8 संघ शासित क्षेत्र हैं, तो इनको चलाने के लिए हमें वैतनिक तौर पर, मतलब कि वेतन पर कोई आदमी चाहिए, पदाधिकारी चाहिए, उसे द्वितीय अनुसूची के तहत हमने भर्ती कर लिया। अब अगर उसे हमने भर्ती कर लिया है तो उसे अपने कार्य के प्रति सचेतना होनी चाहिए कि वो अपने कार्य को संजीदगी से करे, एक मोरल दबाव उसके ऊपर हो, तो इसलिए उन्हें फिर हम शपथ दिलाते हैं।
तो शपथ दिलाने से पहले देख लें कि ये वेतन भत्ते जो हैं किन किन जो है विभिन्न पदाधिकारी जो है वो कौन कौन से हैं, उनको हम लोग देख लेते हैं। सवाल यहाँ से भी बनते हैं। तो इसमें जो पदाधिकारी में सबसे ऊपर है राष्ट्रपति, फिर आए राज्य में राज्यपाल, फिर लोकसभा में आएंगे तो दो पद होता है, एक अध्यक्ष का पद, एक उपाध्यक्ष का पद। फिर राज्यसभा में आएंगे तो उसमें भी दो होते हैं, सभापति एवं उपसभापति। तो ये केंद्रीय स्तर पे हो गया। राज्य स्तर पे आते हैं तो विधानसभा होता है, उसमें भी अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होते हैं, और विधान परिषद होता है जिसमें सभापति एवं उपसभापति होते हैं। न्यायालय में दो हैं, उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीश तथा CAG नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षक। इन लोगों के वेतन भत्ते और पेंशन कहाँ पर हैं? द्वितीय अनुसूची में दिए गए हैं। अब इनसे कार्य लेने के लिए इन पर हम एक मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी, मोरल दायित्व देंगे। वो क्या होगा? वो होगा शपथ की प्रक्रिया। तो तृतीय अनुसूची उन्हें के शपथ के बारे में बताती है। पदाधिकारियों के पदग्रहण करने के समय ली जाने वाली शपथ का उल्लेख है। तो तृतीय में हमने उसे शपथ दिला दिया। किन्हें? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, मंत्री, उच्चतम एवं उच्च न्यायालय के न्यायाधीश जो हुए, इनको शपथ दिलाया जाता है। तो शपथ दिलाने के बाद क्या हुआ? राज्यों राज्यसभा जो है, क्योंकि राज्यों का प्रतिनिधित्व करना है तो राज्यसभा में प्रतिनिधित्व किस प्रकार से होगा उसके बारे में बताया गया है। तो चौथी अनुसूची यह कहती है कि राज्यों तथा संघीय क्षेत्रों की राज्यसभा में प्रतिनिधित्व का विवरण दिया गया है। एक सवाल पूछा गया था UPSC के द्वारा कि संघीय क्षेत्रों में, संघीय मतलब जो संघ राज्य क्षेत्र है उसमें उसका राज्यसभा में प्रतिनिधित्व जो है किस अनुसूची के तहत है। तो हम शॉर्टकट में सिर्फ राज्यों का राज्यसभा में प्रतिनिधित्व याद रखते हैं तो इससे हमें सिर्फ राज्य के बारे में ही ध्यान रहता है, लेकिन यह ध्यान रखें कि दिल्ली और पुडुचेरी से भी राज्यसभा में सदस्य चुन के आते हैं, क्योंकि वहां पर भी विधानसभा कार्य करती है। तो राज्यसभा में प्रतिनिधित्व किनका? राज्यों का तो है ही, साथ ही साथ संघीय क्षेत्रों का। ये चौथी अनुसूची बताती है। पांचवी अनुसूची में जाए तो जो पिछड़े वर्ग थे, जिन्हें कि अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजाति के प्रशासन और नियंत्रण के बारे में उल्लेख है। तो पांचवी अनुसूची को हम लोग अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजाति के बारे में हम लोग उसके नियंत्रण के बारे में उसमें बताया गया है। अब ये तो स्पेशली हुआ। इसके बाद जो है छठी अनुसूची जो है उसमें स्पेशलाइज्ड किया गया है चार राज्यों के जनजाति क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में। क्या है? चार राज्यों के जनजाति क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में। वो चार राज्य कौन है? असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम।
इससे सवाल बार बार एग्जाम में बनते हैं और एग्जाम में हॉल में हम कंफ्यूज हो जाते हैं। उसके लिए मैंने दो ट्रिक आपके लिए दिया है कि इन चार राज्यों को कैसे याद रखें। जो पहली ट्रिक है वो है आम मित्र। आम मित्र से आप याद रखेंगे अ से असम, म से मेघालय, मी से मिजोरम और त्र से त्रिपुरा। या नहीं तो एक और ट्रिक जो आप याद रख सकते हैं वो है मित्र मेघा असम में। मित्र मेघा असम में, इसमें मी से मिजोरम, त्र से त्रिपुरा, मेघा से मेघालय और असम से असम है। यहाँ पर आम मित्र में जो है मौ वाला जो शब्द है वह हमेशा कंफ्यूज करता है एग्जाम हॉल में, इसलिए मैं सजेस्ट करूंगा कि आप ये मित्र मेघा असम में वाला ट्रिक याद रखें। छठी अनुसूची में कौन कौन से राज्य शामिल हैं, तो हमने छठी अनुसूची तक जान लिया। अब देखते हैं सातवीं अनुसूची। भारत के टेरिटोरियल स्टेटस को बरकरार रखने के लिए शक्तियों का जो है वितरण जरूरी है। अगर एक जगह शक्ति दे देंगे तो वो अपने आप में सेंट्रलाइज्ड हो जाएगा और अपने पावर का मिसयूज करेगा। इसलिए सातवीं अनुसूची में क्या कहा गया कि इतने बड़े टेरिटोरियल स्टेटस के लिए केंद्र और राज्य दोनों तरह के स्टेटस हैं, उनके बीच शक्तियों का बंटवारा कर दिया गया है। अब जो शक्तियों का जो बंटवारा किया गया है उसके अंतर्गत जो है तीन सूची बना करके बंटवारा किया गया है। तो आइए देखते हैं उन तीन सूचियों के बारे में। तीन सूचियां कौन कौन सी हैं? पहली है संघ सूची। संघ सूची यूनियन लिस्ट है। इसमें जो है 97 विषय थे, अभी वर्तमान में 100 विषय हैं। संघ सूची के बारे में यह है कि इस पर सिर्फ केंद्र सरकार ही कानून बना सकती है और वही इसको इम्प्लीमेंट करवाती है। मतलब कि संघ सूची पर पूर्ण अधिकार केंद्र का है। वहीं राज्य सूची में जो है पहले 66 विषय थे और वर्तमान में 61 विषय हैं। जो 5 विषय घट गया है वो समवर्ती सूची में शामिल किया गया है। ऐसा आप ट्रिक से याद रख सकते हैं। तो राज्य सूची जो है ये स्पेशलाइज्ड करता है राज्य को कि आप इस पर कानून बनाएं। जैसे संघ सूची में देखें तो बैंकिंग संघ सूची का विषय है, तो उसके संबंधित जो भी है कार्य वो कौन करता है? संघ सूची बनाता है, मतलब केंद्र सरकार बनाती है। रेलवे हो गया, केंद्र सरकार बनाती है। लेकिन राज्य सूची के अंतर्गत लॉ एंड ऑर्डर, पुलिस व्यवस्था आती है, तो उससे संबंधित जो है कानून राज्य सभा बनाती है, राज्य बनाती है, सॉरी राज्यसभा नहीं, राज्य बनाती है। और आए तो समवर्ती सूची जो है तो कंकरेंट लिस्ट है, इसमें पहले 47 विषय थे और वर्तमान में अभी 52 विषय हैं। जो समवर्ती सूची है इस पे केंद्र भी कानून बना सकती है और राज्य भी कानून बना सकती है। लेकिन अगर केंद्र और राज्य के बीच बनाए गए कानूनों में किसी प्रकार का विवाद होता है, किसी प्रकार का गतिरोध होता है, तो उस गतिरोध में यह कहा गया है कि भारत में फेडरल सिस्टम है और भारत में जो है फेडरल जो संघीय व्यवस्था है उस संघीय व्यवस्था में केंद्र ज़्यादा मजबूत है, केंद्र की ओर ज़्यादा झुकाव है, तो उस कंडीशन में समवर्ती सूची में बनाए गए विषयों पर जो कानून है वो केंद्र का ज़्यादा प्रभावी होगा। आशा करता हूं कि आप सातवीं अनुसूची या अभी तक बताए गए पूरे चीज़ों को ध्यानपूर्वक समझ गए होंगे।
तो चलिए आगे चलते हैं। आठवीं अनुसूची। आठवीं अनुसूची में क्या है, इसमें 22 भाषाओं का उल्लेख किया गया है, लेकिन ये 22 भाषाएं नहीं थी। मूल संविधान में जो है आठवीं अनुसूची में सिर्फ 14 भाषाएं थी। कितनी थी? सिर्फ 14 भाषाएं थी। तो आपको फिर पता चलेगा कि ये 8, इसमें जो है 8 नई भाषाएं जुड़ी हैं। कैसे जुड़ी हैं, तो इससे संबंधित राजभाषा का जब मैं वीडियो बनाऊंगा वहां आपको डिटेल एनालिसिस बताऊंगा। राजभाषा अनुच्छेद 343 से लेकर के अनुच्छेद 351 तक है, उसके वीडियो में आपको बहुत आसानी से मिलेगा वहां पर। लेकिन एक छोटा सा ओवरव्यू यहाँ दे दूं कि 14 से जो है 22 होने में सबसे पहले 21वां संविधान संशोधन आया 1967 में, जिसमें कि सिंधी जोड़ा गया, सिंधी लैंग्वेज को। इसके बाद जो है 71वां संविधान संशोधन आया जिसमें जोड़ा गया 3 भाषाओं को, इसमें 3 भाषाओं को जोड़ा गया। और फिर आया 92वां संविधान संशोधन, इसमें 4 भाषा को जोड़ा गया। तो देखिए 4, 3, 7 और 1 8, 8 भाषाओं को जो है आसानी से यहाँ पर जोड़ करके 22 भाषाएं अभी वर्तमान में हैं 8वीं अनुसूची में। तो यहाँ तक तो मूल संविधान में था। अब 9वीं अनुसूची को देखते हैं, ये संविधान संशोधन के द्वारा आया, तो कैसे आया तो देखते हैं। 9वीं अनुसूची में यह कहता है कि ये जैसे ही हमारा संविधान 1950, आपको पता है 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ, तो उसके बाद ही पहले ही साल में 1951 में एक संविधान संशोधन लाया गया, जो है प्रथम संविधान संशोधन अधिनियम 1951 हो गया। इसमें यह कहा गया कि राज्य द्वारा जो संपत्ति के अधिग्रहण की विधियों का उल्लेख दिया गया है कि राज्य किस प्रकार से संपत्ति का अधिग्रहण करेगा। मतलब संपत्ति राज्य क्यों अधिग्रहित करेगा, अपने आप को पावरफुल बनाने के लिए नहीं, वेलफेयर स्टेट्स के नाते वेलफेयर मेजर्स को लागू करने के लिए, जैसे सड़क, बिजली के टावर और इन सब चीज़ों का जो भी इंफ्रा डेवलपमेंट हो, इन सब चीज़ों के लिए राज्य को अगर संपत्ति का अधिग्रहण करना है तो उसे किस विधियों से किया जाएगा, तो वो प्रथम अनुसूची के तहत जो है ये 9वीं अनुसूची में इसे डाला गया है। आपको ये बता दें कि इसके संबंधित जो है अगर राज्य आपके संपत्ति का अधिग्रहण करती है तो इन अनुसूची में जो विषय सम्मिलित हुए हैं 9वीं अनुसूची में, उसे न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है। और वर्तमान में इस अनुसूची में 284 अधिनियम सम्मिलित हैं। 10वीं अनुसूची बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम में हर साल कभी ना कभी घूम करके आता ही है, जो है 52वां संविधान संशोधन 1985 के तहत जो है दल बदल से संबंधित प्रावधानों को जोड़ा गया। इन प्रावधानों को जोड़ने का कारण ये था कि एक समय बाद जो है एक अस्थिर सरकार बनने लगी। क्या हुआ, लोग अपने राजनीतिक और व्यक्तिगत हित के लिए पार्टी छोड़ जाते थे और इससे जो है इससे अविश्वास प्रस्ताव आता था और सरकार गिर जाती थी। तो उसे रोकने के लिए 52वें संविधान संशोधन अधिनियम 1985 के तहत दल बदल को लाया गया। इसके बाद जो है 11वीं अनुसूची देखते हैं। 11वीं अनुसूची में आप देखेंगे कि ये 73वें संविधान संशोधन संवैधानिक संशोधन 1993 द्वारा जोड़ा गया था। इसमें पंचायती राज के बारे में बताया गया है और पंचायती राज को कार्य करने के लिए कुल 29 विषय 29 सब्जेक्ट प्रदान किए गए हैं। तो 11वीं अनुसूची जो है वो पंचायती राज से संबंधित है। वहीं 12वीं अनुसूची जो है वो 74वें संविधान संशोधन अधिनियम 1993 के द्वारा जोड़ी गई, जिसमें शहरी क्षेत्र की स्थानीय स्वशासन जिसे कि नगर पालिका कहते हैं उसके कार्य करने के लिए 18 विषय प्रदान किए गए हैं। मतलब कि 12वीं अनुसूची नगर पालिका से संबंधित है। तो ये पूरे 12 अनुसूची हम लोगों ने पढ़ लिया है। एक बार रिकॉल करते हैं। रिकॉल में अगर आपको शॉर्ट तरीके से याद रखें तो विजुअलाइज करें कि पहली अनुसूची में हम भारत के टेरिटोरियल स्टेटस के बारे में जानते हैं, जिसमें कि 28 राज्य और 8 संघ शासित क्षेत्र के बारे में बताया गया है। दूसरे और तीसरे को जोड़ करके अगर देखें तो दूसरे में क्या है, दूसरे में वेतन भत्ते हैं राज्य व्यवस्था के विशेष पदाधिकारियों का। अब पदाधिकारियों में जो है वो राष्ट्रपति, राज्यपाल, उसके बाद आप लोकसभा में देखेंगे तो अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, राज्यसभा में सभापति, उपसभापति, उसी तरीके से राज्य स्तर पर विधानसभा और विधान परिषद को देखें, साथ ही साथ उच्चतम और उच्च न्यायालय और कैग को देखें। इसके बाद तीसरी अनुसूची में शपथ के बारे में बताया गया है, उन्हीं विभिन्न राज व्यवस्था के संवैधानिक अधिकारियों का। चौथी में क्या है, टेरिटोरियल स्टेटस के तहत राज्यसभा में संघ राज्य क्षेत्र का कितना प्रतिनिधित्व होगा उसके बारे में सीटों का बंटवारा है। पांचवी और छठी अनुसूचित जातियों और जनजाति से संबंधित है। पांचवी में स्पेशली जो है अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के बारे में प्रशासन के बारे में दिया गया है। छठे में 4 स्पेशलाइज राज्य दिए गए हैं, जिसका ट्रिक है मित्र मेघा असम में, तो उनके प्रशासन के बारे में दिया गया है। सातवीं अनुसूची में क्या किया, केंद्र और राज्य के बीच शक्तियों का बंटवारा, जिसमें कि विषयों के बारे में दिया गया है, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। इसके बाद जो है आठवें में भाषाओं के बारे में, नौवां जो है वो आपको था राज्यों द्वारा संपत्ति के अधिग्रहण से संबंधित था। 10वां जो बताता है दल बदल, 11वां पंचायती राज और 12वां स्थानीय स्वशासन that is नगर पालिका के बारे में बताता है। आशा करता हूं आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करिएगा। इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन को प्रेस करें ताकि बनाए गए उपयोगी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। अंत में मेरे इस वीडियो को ध्यानपूर्वक देखने के लिए आप सभी मित्रों का प्रेम पूर्वक धन्यवाद।